स्वागत है आपका Aj Fantasy में। आज अपन बात करेंगे आरसीबी वुमेन और गुजरात वुमेन के बीच होने वाले वुमेन आईपीएल के मैच के बारे में। तो दोस्तों ये मैच खेला जाएगा अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली। तो इस मैच के लिए किस प्रकार से आपको टीम बनानी है, सीवीसी किसे रखना है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो लास्ट मैच जो अपन ने कवर किया था वुमेन्स आईपीएल का, दिल्ली वुमेन और एमआई वुमेन, उसमें मैंने आपको ट्रम्प प्लेयर बताए थे जमीमा रोड्रिग्स, शिखा पांडे, पूजा वस्त्राकर और साइका इसाक। भाई चारों प्लेयर लास्ट वीडियो जाकर आप चेक करो, देखो लास्ट चार प्रो प्लेयर जिनका सिलेक्शन एकदम से कम था और चारों ही प्लेयर ड्रीम टीम के मेंबर बने और एक तरफा अपन को इस गेम में विन करवाया था। मैंने बोला था कई ऐसे प्लेयर हैं जिनका रोल आज के मैच में भी बनेगा, बहुत से ऐसे प्लेयर है सिलेक्शन कम है लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले। आपको बस कुछ नहीं करना, वीडियो को पूरा ध्यान से समझना है, देखना है, हर एक बात जो मैं बताऊं उसको नोट करना है, तब आप हंड्रेड परसेंट मैच में बहुत ही अच्छा विन कर पाओगे। तो दोस्तों अगर आप हमारे वीडियो पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। यहाँ देखो आप दिल्ली वुमेन एक सौ बानवे पे चार और एम आई वुमेन एक सौ तिरसठ बनाती है आठ विकेट के नुकसान पे। ये अरुण जेटली स्टेडियम पे पहला मैच था इस सीजन का, ठीक है, जहां पे एम आई वुमेन को हार का सामना करना पड़ा दिल्ली वुमेन के सामने, ठीक है। छह विकेट पेसर को मिले, छह ही विकेट मिले थे स्पिनर को। इससे पहले आप देखो जो मैच है वो पुराने, इसलिए मैंने पहले बोल दिया था कि हाई स्कोरिंग वेन्यू रहने वाला है। इन मैचों का ज्यादा कुछ मतलब है नहीं, हालांकि आप पेस स्पिन का जो कॉम्बिनेशन है पेस स्पिन का वो देख सकते हो। यहाँ देखो आप ऑस्ट्रेलिया वुमेन एक सौ बत्तीस पे छह, इंग्लैंड वुमेन चेज नहीं कर पाती, आठ विकेट पेसर को मिले, दो विकेट मिले थे स्पिनर को। आयरलैंड वुमेन इक्यानवे पे सात, आपको पता है ऑस्ट्रेलिया वुमेन वैसे ही हाई टीम है तो जीतनी है, सात विकेट पेसर को एक स्पिनर को। जो आईपीएल के मैच हुए थे उसमें भी यहाँ पे बड़े स्कोर दिखे थे। वुमेन आईपीएल के पहले मैच में बड़ा स्कोर बन चुका है। देखो सीएसके दो सौ तेईस बना रही है तीन विकेट के नुकसान पे, डीसी की टीम यानी दिल्ली कैपिटल चेंज नहीं कर पाती है, नौ विकेट पेसर को मिलते हैं, तीन विकेट मिलते हैं स्पिनर को। पंजाब किंग्स ने एक सौ सड़सठ बनाया जिसको भी दिल्ली की टीम चेंज नहीं कर पाती है, छह विकेट पेसर को मिले, नौ विकेट मिले थे स्पिनर को। तो यहाँ पे देखो बैट फर्स्ट वाली टीम, देखो ज्यादा कुछ है नहीं, लेकिन जो आईपीएल के दोनों मैच हुए वहां पे बैट फर्स्ट ने अच्छा विन किया है। दिल्ली वुमेन्स ने भी पहला मैच अपना बैट फर्स्ट करते हुए यहाँ पे विन किया। ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने बैट फर्स्ट करते हुए मैच विन किया इंग्लैंड वुमेन के सामने, और यहाँ पे तो ऑस्ट्रेलिया वुमेन विन करनी थी, ये तो कंडीशन ही अलग है। तो कुछ मैच लास्ट पांच मैचों में जो बैट फर्स्ट कर रही है उसको एडवांटेज ज्यादा है, फिर से आप बैट फर्स्ट की तरफ जा सकते हो, ठीक है। हालांकि आरसीबी अगर चेंज करेगी तो भी आरसीबी के चांस ज्यादा है क्योंकि गुजरात की टीम बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है। बाकी विकेट यहाँ पे पेस स्पिन दोनों को मिलने वाले। यहाँ देखो टोटल तीन मैच हुए हैं, दो बार बेंगलोर की टीम जीती है, एक बार जीती है गुजरात। यानी लास्ट सीजन गुजरात जीती, इस सीजन बेंगलोर ने हराया, लास्ट सीजन भी एक मैच हराया था। अब बात करते हैं इनके last head to head match की। तो भाई ऋचा घोष विकेट कीपिंग से आई थी केवल, ठीक है। इसके अलावा मंडाना मेघना ने अच्छी पारी खेली थी, पेरी। इसके अलावा नजर आएगी सोफिया मोलिनक्स कैप्टन आई थी, वाइस कैप्टन आई थी स्मृति मंधाना, रेणुका सिंह ठाकुर, जी वेरियम, इनकी तरफ से टी कवर, गार्डनर, हेमलता और हरलीन देओल। देखो हर बार आपको पता है कि लोअर सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर कैसे भी आओ आपको टीम में जरूर दिखाई देंगे, ठीक है। इसलिए बोलता हूँ इन प्लेयर्स को बहुत ही केयरफुली आपको वीडियो को देखना चाहिए। हर बार मैं बताता हूँ, एक बार की बात नहीं, हर बार आप आसानी से विन कर पाओगे। देखो वीडियो को आपको पूरा ध्यान से समझना पड़ेगा, ठीक है। जिस हिसाब से बताता हूँ टीम बनानी पड़ेगी, आप पक्का विन करोगे।
तो देखो आज के मैच में भी इन प्लेयर में से बहुत से प्लेयर रिपीट हो सकते हैं, जिसमें सोफिया मोलिनक्स है, पेरी है, मंडाना, मेघना है, ठीक है, ऋचा घोष है, ठीक है, गार्डनर है, टी कवर। तो एक आध प्लेयर चेंज होगी, ज्यादा चेंजेस नहीं होगी। तो ड्रीम टीम जो रही है इसके हिसाब से आप टीम बना सकते हो। रेणुका सिंह ठाकुर जिसका सिलेक्शन आज के मैच में कम हो वो रिपीट हो सकती है। पॉइंट टेबल की बात करें तो दिल्ली ने भाई एमआई वाला मैच भी जीत लिया, ये अभी इसमें इंक्लूड नहीं हुआ है पॉइंट टेबल में, तो दिल्ली टॉप पे बनी रहेगी, ठीक है। आरसीबी है, ये मैच जीतकर टॉप पर जा सकती है, ठीक है। इसके अलावा जीजी की टीम का अभी तक खाता नहीं खुला भाई। गुजरात जायंट्स एकदम से पिछड़ रही है टीम, एकदम से खराब खेल रही है। यहाँ देखो आप बेंगलोर वुमेन की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाली है भाई, मंडाना के साथ ओपनिंग करेगी मेघना, उसके बाद Perry, Sophia Devine, Richa Ghosh, Sophia Molineux, G Wareham, Sneha Dil Bahadur, Ekta Bisht, Renuka Singh Thakur और शोभना आशा आपको खेलते हुए नजर आएगी। अब ये टीम चेंज क्या कर सकती है, आई रोय को ट्राई कर सकती है विकेट कीपिंग वाले सेशन से अगर टीम ट्राई करना चाहे, बाकी एज ए बैटर ट्राई करेगी। बाकी ऋचा घोष बहुत ही शानदार कीपर है इनके पास, ठीक है। इसके अलावा जो भी चेंज होगा, मैच रिलेटेड जो भी अपडेट रहने वाले हैं सब मैं आपको बताऊंगा टेलीग्राम पे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है Telegram Channel का, तो वहां से आप ज्वाइन जरूर करें। साथ में मेगा जेल के लिए बेहतरीन कॉम्बिनेशन भी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, तो टेलीग्राम आपको जरूर ज्वाइन करना है, ठीक है। यहाँ देखो एक एक प्लेयर्स की जो फॉर्म को आप ध्यान से समझना है, हेड टू हेड रिकॉर्ड में आपको बताऊंगा, वेन्यू रिकॉर्ड बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा, तो चिंता करने कोई बात नहीं, बस वीडियो को आपको ध्यान से देखना है। यहाँ देखो उनतीस, तेरह, तैयलीस, चौहत्तर, नौ और अस्सी, बस शानदार फॉर्म में चल रही है मंडाना। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए फिर से रहने वाली स्मृति मंधाना, कैप्टन और वाइस कैप्टन भी आप इसको ट्राई कर सकते हो, क्योंकि बैटिंग सरफेस रहने वाला है, अभी दूसरा ही मैच रहेगा वेन्यू पे इस सीजन का, तो ज्यादा पिच पे कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो अच्छा खेल सकती है मंडाना और मेघना। मेघना को देखो आप इकतीस, तिरपन, छत्तीस, छत्तीस, ग्यारह और अट्ठाईस, भाई कमाल की फॉर्म है, इसलिए इसको ओपन करवाया था लास्ट मैच में, वहां पे भी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था इसने। तो इंपॉर्टेंट दोनों ही ओपनर रहने वाले हैं, खास करके इनके, क्योंकि ये टीम फॉर्म में चल रही है, उधर जो टीम है वो सारे मैच अपने लॉस करके आ रहे हैं, तो कॉन्फिडेंस उनमें बिल्कुल भी नहीं है मैच जीतने का, ठीक है। लेकिन उलटफेर करेंगे तो किस कंडीशन में करेंगे, कौन सी टीम बनेगी, वो सब मैं आपको बताऊंगा। पेरी चौबीस, आठ प्लस जीरो, तेईस run not out zero, चौवालीस not out zero, अट्ठावन। भाई पेरी शानदार बैटिंग करी है, हालांकि बॉलिंग से विकेट पेरी को इस सीजन अभी तक मिला ही नहीं है, ठीक है। बाकी लास्ट गेम में तो बॉलिंग भी नहीं की थी पेरी, तो एज ए बैटर भी आप ले सकते हो, बहुत ही अच्छी पिक है। सोफिया डिवाइन लास्ट मैच में ऋचा घोष के बाद खेलने आई थी, लेकिन एक प्लस जीरो, जीरो, तेईस रन दो विकेट, नौ एक विकेट, दो रन दो विकेट। भाई लास्ट इस सीजन इसकी बैटिंग अच्छी नहीं रही है, लेकिन बॉलिंग से इसने कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है और इनके अगेंस्ट बैटिंग कमाल की रहती है। तो ये आप देख सकते हो इस मैच में सोफिया डिवाइन काफी अच्छी पिक आपके लिए बन सकते हैं, खास करके बैट फर्स्ट में ध्यान में रखना, क्योंकि अगर स्टार्टिंग में एक विकेट भी जल्दी गिरता है, दो विकेट जल्दी गिरते हैं, या थोड़े टाइम के बाद ये दस ओवर भी बैटिंग करने आती है, वहां पे ये हाफ सेंचुरी मार सकती है और दो से तीन विकेट ये निकाल सकती है। काफी अच्छी पिक रहने वाली है सोफिया डिवाइन इस मैच में, स्पेशल कैप्टन आप इसको लेकर चल सकते हो, ठीक है। ऋचा घोष तेईस, चौंतीस, बासठ, उसके बाद बैटिंग ने उन्नीस, सात और इक्कीस। भाई विकेट कीपिंग से काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाली है, क्योंकि बेंगलोर वुमेन्स के जीतने के चांस ज़्यादा है तो विकेट भी उधर गुजरात के ज़्यादा गिरेंगे तो कीपिंग में भी चांस रहेंगे, बाकी बैटिंग भी अच्छी है करती है। सोफिया मोलिनक्स को देखो आप चौंतीस दो विकेट, नौ रन दो विकेट, सॉरी एक विकेट, तीन विकेट, ज़ीरो, बारह प्लस ज़ीरो, दो विकेट। भाई इंपॉर्टेंट बॉलर है, लास्ट टाइम इनके अगेंस्ट तीन विकेट निकाली थी, कैप्टन आई थी, तो फिर से ट्राई कर सकते हो आप। सोफिया मोलिनक्स बहुत ही अच्छी प्लेयर है, एज ए प्लेयर तो आपको ट्राई करना ही चाहिए। जॉर्जिया वेरियम को देखो आप एक विकेट, एक विकेट, उसके बाद जीरो, सत्ताईस रन, एक विकेट, दो विकेट, अच्छी फॉर्म में बैटिंग से भी कॉन्ट्रीब्यूशन देती है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए दोनों ही ऑलराउंडर रहने वाली है। तो इनकी तरफ से अगर आप चांस लेना चाहते हो तो टॉप ऑर्डर में से मेघना या फिर मंडाना, हालांकि हाई रिस्क होगा वो, लेकिन जीएल के लिए ऐसे रिस्क कई बार लेने पड़ते हैं अपन को। बाकी आप सेफ जाना चाहो तो चांसेस इनके हाई है, इनके अच्छे परफॉर्मेंस करने के, ठीक है। स्नेहा दिल बहादुर का कोई रोल अभी तक बना नहीं है तो ज्यादा बात करेंगे नहीं इसके बारे में। एकता बिष्ट को देखो आप जीरो चार विकेट, उसके बाद विकेटलेस विकेटलेस एक विकेट, लास्ट गेम में एक ही ओवर डलवाया था टीम ने जिसमें विकेटलेस ये रही थी। रेणुका सिंह ठाकुर एक विकेट, उसके बाद जीरो जीरो दो विकेट जीरो जीरो। भाई रेणुका सिंह ठाकुर को विकेट जरूर नहीं मिले, लेकिन गेंदबाजी लास्ट गेम में भी एक मेडन ओवर इसने डाला था, तो ट्राई कर सकते हो। लास्ट टाइम इनके अगेंस्ट दो विकेट निकाले थे, तो इस सीजन में जो दो विकेट हाथ लगे वो गुजरात की टीम के सामने ही हाथ लगे इसको, तो फिर से ट्राई कर लेना भाई। रेणुका सिंह ठाकुर अच्छी पिक आपके लिए बन सकती है। आशा को देखो एक विकेट पांच विकेट, उसके बाद जीरो जीरो चल रही थी लास्ट गेम में, दो विकेट आशा ने निकाले, तो आशा से फिर आप आशा कर सकते हो कि आपको एक से दो विकेट ये निकाल कर दे दे, ठीक है। बात करते हैं देखो वेन्यू रिकॉर्ड में आपको रेणुका सिंह ठाकुर ने अभी तक एक मैच खेला है वेन्यू पे, बाकी और किसी प्लेयर्स ने खेला नहीं है। स्मृति मंधाना के तीन मैच में अट्ठानवे रन है, बाकी सोफिया डिवाइन के तीन मैचों में एक सौ इकहत्तर रन प्लस एक विकेट सत्तावन का एवरेज। तो भाई सोफिया डिवाइन बहुत ही तगड़ा इनके अगेंस्ट खेलती है, काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए सोफिया डिवाइन रहने वाली है। हालांकि लास्ट टाइम ये फ्लॉप रही थी इनके सामने, लेकिन अच्छी पिक बन सकती है आपके लिए Sophia Devine. Batting bowling, bowling से तो फॉर्म में है ही, बैटिंग में भी इनके अगेंस्ट अच्छा चलती है, तो पिच भी बैटिंग को सूट करने वाला है, तो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए सोफिया डिवाइन इस गेम में रह सकती है। पेरी तीन मैचों में चौहत्तर रन है, बाकी रीचा घोष के तीन मैचों में केवल दस रन। तो ये देखते हुए भाई चांस ले लेना, अगर लेना चाहो तो रीचा घोष पे, फिर आप बेथ मूनी को अपनी टीम में लेकर चल सकते हो। मेघना एक मैच में छत्तीस बनाया अगेंस्ट, बाकी रेणुका सिंह ठाकुर ने दो मैचों में तीन विकेट निकाले। सोफिया मोलिनक्स के तीन विकेट है, वेरियम के एक मैच में एक विकेट है और आशा का एक मैच में विकेटलेस रही है, ठीक है। बाकी अच्छी प्लेयर है आशा, ट्राई किया जा सकता है, ऐसी कोई बात नहीं। गुजरात जायंट्स की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहेगी भाई बेथ मूनी के साथ ओपन करेगी लो, लोरा वल्फार्ट, उसके बाद P Litchfield, Veda Krishnamurthy, Hemlata, Gardner के ब्रासिस, टी कंवर, पठान, एम कश्यप और मेघना सिंह आपको खेलते हुए नजर आएगी। अब ये टीम चेंज क्या कर सकती है भाई, लास्ट मैच में इन्होंने हरलीन देओल, स्नेहा राणा को नहीं खिलाया, अब क्या चेंज करेंगे देखते हैं, ठीक है। भाई चांसेस कम है थोड़े से, शायद इसी कॉम्बिनेशन के साथ चली जाए। वैसे भी टीम का जीत तो रही नहीं है इनकी, ठीक है। बैथ मुनी बावन जीरो बैंस नोट आउट चौबीस आठ सोलह और बारह। भाई जब इनके स्टार प्लेयर ही परफॉर्मेंस नहीं करेंगे तो ये टीम कैसे जीतेगी? तो वही कहानी है, थोड़े बहुत रन जरूर किए हैं तो इससे आप ड्रीम टीम के मेंबर है इसको ट्राई कर सकते हो। बाकी बैटिंग इसकी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। हाँ बैट फर्स्ट में अगर आप थोड़ा सा डिफरेंट हट कर टीम बनाना चाहो, जैसे आप पांच या चार टीम छह टीम बनाने वाले कॉम्बिनेशन अगर आप बनाते हो तो आप दो टीम गुजरात को दे सकते हो एज ए बैट फर्स्ट, ज्यादा नहीं क्योंकि चांसेस कम रहेंगे। लेकिन हाँ उलटफेर भी कई बार मैचों में होता है, तो ऐसे मैचों में आपके जीतने के चांसेस भी बन सकते हैं, क्योंकि कब काफी मैच हो गए हैं गुजरात ने अभी तक मैच जीता नहीं, ठीक है। बाकी अगर इनकी जो फॉरेनर जो सारी ओवरसीज प्लेयर्स हैं ये एक साथ परफॉर्मेंस दे जाएंगे तो इनका काम बन जाएगा। लोरा वोल्वार्ट अठावन पंद्रह चार जीरो तीन, उसके बाद अट्ठाईस और लास्ट मैच में फिर से डक पे ये आउट हो गई। तो भाई लोरा वोल्वार्ट का भी फॉर्म कुछ खास नहीं है, हालांकि दो ही मैच सीजन के तो खेले, लेकिन इससे पहले भी कोई ज्यादा अच्छे रन बनाकर नहीं आ रही, तो इनका जो बैटिंग ऑर्डर है वो थोड़ा सा कमजोर नजर आ रहा है और टीम भी कमजोर नजर आ रहा है। बाकी पी लिचफील्ड बारह चौदह पांच चार सात पैंतीस पंद्रह, आप ये कर सकते हो कि बैट फर्स्ट में इन तीनों प्लेयर में से दो प्लेयर अपनी टीम में रख सकते हो, ठीक है। भाई पी लिचफील्ड और वेदा कृष्णमूर्ति यानी मिडिल ऑर्डर में से एक प्लेयर जीएल के लिए आप ट्राई कर सकते हो। वेदा कृष्णमूर्ति इकतालीस बाईस नोट आउट तेईस सत्रह जीरो नौ और बारह। भाई ज्यादा बड़ी बैटिंग करके आपको नहीं देगी, लेकिन तीस से पैंतीस रन की पारी ये खेल सकती है, प्लेयर अच्छी है। मिडिल ऑर्डर में अगर स्टार्टिंग से आप एक आध प्लेयर छोड़ रहे हो, एक प्लेयर पे भी चांस ले रहे हो, तो वेदा कृष्णमूर्ति को बॉल बैट फर्स्ट में गुजरात अगर बैट फर्स्ट करती है तो ट्राई कर लेना। हेमलता एक सोलह नोट आउट सत्तावन तीन इकतीस नोट आउट लास्ट मैच में इसको बैटिंग में काफी नीचे किया गया था, क्यों कोई चोट की वजह से शायद ये नहीं खेल पाई थी। तो इस मैच में देखते हैं शायद खेलना चाहिए, बाकी नहीं खेलेगी तो कोई और प्लेयर इसके जगह खेल सकती है, वो बताऊंगा मैं आगे आपको। गार्डनर पैंतीस दो विकेट जीरो पंद्रह प्लस जीरो सात एक विकेट तीस प्लस जीरो चालीस रन दो विकेट। भाई गार्डनर रन जरूर बना रहे लेकिन विकेट इतने नहीं मिले, तीन ही विकेट मिले चार मैच में इस सीजन। बाकी इनकी तरफ से लेने लायक पिक गार्डनर है, ठीक है, बैथ मूनी है, ठीक है। के ब्राइसेस अड़तालीस एक विकेट पच्चीस एक विकेट जीरो पांच रन एक विकेट तीन प्लस जीरो। अगर इस प्लेयर को ये ऊपर बैटिंग करवाएंगे ना तो ये प्लेयर पक्का ड्रीम टीम की मेंबर भी बनेगी आपके लिए भी और टीम के लिए भी काफी फायदा करने वाली अच्छी प्लेयर है। कवर एक विकेट अट्ठाईस दो विकेट एक विकेट दो विकेट तेरह रन एक विकेट। भाई हर मैच में ड्रीम टीम की मेंबर रही है कवर, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगी। पठान देखो जो डोमेस्टिक क्रिकेट है वहां परफॉर्मेंस अच्छा है, लेकिन यहाँ पे लेवल थोड़ा अलग रहेगा। पांच रन चार विकेट छह चार प्लस जीरो छब्बीस प्लस जीरो अठारह not out zero. Last match में नौ रन जरूर बनाए, बाकी विकेटलेस ज्यादातर बारी रही है डोमेस्टिक में भी, तो विकेट की उम्मीद आप थोड़ी सी कम ही इससे कर सकते हो। बैटिंग में थोड़ा बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन ये कर सकती है। एम कश्यप तीन विकेट एक विकेट, उसके बाद जीरो एक विकेट जीरो और एक विकेट, ट्राई कर लेना भाई जीएल के लिए। मेघना सिंह जीरो एक विकेट, उसके बाद विकेटलेस विकेटलेस एक विकेट चार विकेट। लास्ट दो गेम कमाल के रहे मेघना सिंह के, तो ये देखते हो आप ट्राई कर सकते हो भाई, चांस भी ले सकते हो, काफी लोग लेकर आने वाले, लेकिन जरूरी नहीं कि हर बार मेघना आपको विकेट लेकर देगी। ऐसा एग्जाम्पल आपके सामने ये इससे पहले कई बार विकेटलेस रही है, ठीक है। यहाँ देखो हेड टू हेड रिकॉर्ड भी कुछ खास है नहीं, एक एक मैच कुछ प्लेयर ने ज्यादा मैच खेले। बेथ मुनी ने एक मैच में आठ बनाए, बाकी लोरा वोल्फार्ट का लास्ट सीजन एक मैच में अड़सठ रन है, तो इसको आप ट्राई कर सकते हो भाई। पी लिचफील्ड के एक मैच में पांच है, वेदा कृष्णा के नौ है, हेमलता के तीन में तिरसठ है, चाहो तो ट्राई कर लेना। गार्डनर के तीन मैचों में सड़सठ रन चार विकेट है, के ब्राइसेस के तीन रन है, कवर का एक विकेट है और मेघना सिंह विकेटलेस रही थी लास्ट टाइम भी, तो ये देखते हो मेघना पे चांस ले लेना, ठीक है। अब मेगा ग्रैंड लीग के लिए आप क्या चेंज करोगे भाई? लास्ट गेम भी सुपर रहा था, हर मैच में हमें आपको बहुत ही अच्छे लोअर सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर बता रहा हूँ। देखो अगर जीएल में फर्स्ट आना है, मिनी जीएल में फर्स्ट आना है, तो ऐसे प्लेयर्स के बिना नहीं आ सकते। क्यों नहीं आ सकते? क्योंकि इनका सिलेक्शन कम है और आप खुद मेरे कहने से नहीं, खुद जाकर अपनी टीम का एग्जामिन करो, लास्ट मैच की ड्रीम टीम मैच करो, देखो कितने लोअर सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर आ रहे हैं, आपको हर बार दिखेंगे। अगर आप उनको नहीं ले रहे हो, सही से रोटेट नहीं कर रहे हो, तो आप नहीं जीतने वाले, ठीक है। बाकी अगर आप हर एक बात को फॉलो करोगे, ध्यान से समझोगे, ठीक है, तो आप पक्का विन करोगे। यहाँ देखो आप आशा रेणुका सिंह ठाकुर बेंगलुरु वुमेन्स की तरफ से और गुजरात की तरफ से एम कश्यप, वेदा कृष्णमूर्ति और के ब्राइसिस। भाई लास्ट गेम एम आई दिल्ली गेम मैंने बोला था भाई जमीमा रोड्रिग्स को लोग कम ले रहे हैं, ले लेना, शिखा पांडे को ले लेना, ठीक है। इधर मैंने बताई थी पूजा वस्त्राकर, साइका इसाक, जिन प्लेयर्स को मौका मिलने वाला है उन प्लेयर्स की मैं ज्यादा बात करता हूँ जिनका रोल रहता है। हालांकि इस मैच में अमनजीत कौर भी लास्ट मैच में चल गई थी, तो वैसा चांस कई बार कम बनता है। अगर वो नहीं भी थी आपके पास मिनी जीएल में तो भी आपने रैंक फर्स्ट हासिल कर लिया आसानी से, ठीक है। यहाँ देखो आप, अगर बेंगलोर वुमेन्स पहले बॉलिंग कर रही है, ठीक है, दोनों बॉलर्स को आप ले सकते हो, क्योंकि सामने जो टीम है उसका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं चल रहा है, तो उनको पता है कि टारगेट देना है तो उस हिसाब से खेलेंगे तो विकेट उनके जाएंगे, ठीक है। इधर से अगर गुजरात की टीम पहले बॉलिंग करते हैं तो एम कश्यप को ट्राई कर लेना, फिर आप वेदा कृष्णमूर्ति के ब्राइस में से एक प्लेयर ट्राई कर सकते हो, यानी कि दो प्लेयर या तीन प्लेयर आपको यहाँ से लेना चाहिए। अगर बेंगलोर पहले बॉलिंग करती है तो तीन प्लेयर आपको मिलने के चांस रहेंगे, ठीक है, दो बॉलर ये, फिर आप वेदा कृष्णा और के ब्राइस में एक प्लेयर यहाँ से ले सकते हो। अगर गुजरात पहले बॉलिंग करती है तब भी आपके लिए फायदा ही रहने वाला है, क्योंकि आशा और रेणुका सिंह ठाकुर का लगभग चांस है कि दोनों ना तो एक तो मिलेगी, लगभग दोनों मिलने के चांसेस रहेंगे आपके ड्रीम टीम में। अब देखो ट्राई किस प्रकार करना है। बेथ मूनी को लिया है, ऋचा घोष, वेदा कृष्णा को यहाँ पे हाई रिस्क लिया है भाई बेथ मूनी पे, ठीक है। मंडाना मेघना, मंडाना मेघना को छोड़ा है, लोरा वोल्फार्ट को ट्राई किया है, पेरी डिवाइन गार्डनर, मोनोलिक्स केब्राइसिस, पेरी डिवाइन गार्डनर मोनोलिक्स को लिया है, रेणुका सिंह ठाकुर, जीवेरियम आशा, ठीक है। यहाँ मैंने जीवेरियम आशा को रखा है, कवर को रखा है। आप चेंज क्या कर सकते हो, आप चेंज ये कर सकते हो कि आशा की जगह यहाँ पे एक बेथ मूनी को ट्राई कर सकते हो और वेदा कृष्ण मूर्ति की जगह फिर आप ट्राई कर सकते हो एक एक्स्ट्रा स्पिनर इनका ट्राई कर सकते हो, एम कश्यप को आप ट्राई कर सकते हो। भाई कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सबसे अच्छी पिक आपके लिए डिवाइन और मंडाना रहने वाली है इस मैच में भी, ठीक है। मोनोलिक्स भी लास्ट टाइम इनके अगेंस्ट अच्छा किया था तो ट्राई कर सकते हो। बाकी आरसीबी के चांसेस ज्यादा रहेंगे। इनकी तरफ से इनको कोई मैच निकाल कर देगा पूरा तो वो है गार्डनर, तो गार्डनर पे फोकस करो इनकी तरफ से। अगर आप टीम बना रहे हो तो कैप्टन करो फिर गार्डनर को, चाहे कोई बैट फर्स्ट करे चाहे सेकंड करे, बेथ मूनी को वीसी कर लो, लोरा वोल्वार्ट, तो ऐसे प्लेयर बड़ा चलेंगे तभी ये मैच निकालेंगे, बाकी चांसेस आरसीबी के रहने वाले। तो दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।